Hello everyone, welcome to the Master Classes. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं FORMS OF BUSINESS ORGANIZATION का Part-3 और Part-1 और Part-2 आई होप आपको समझ में आया होगा, आपने वीडियोस देख ली होंगी। अगर नहीं देखी हैं अभी तक और आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप Part-1 और Part-2 जो है वो उसमें देख लें। उसमें मैंने FORMS OF BUSINESS ORGANIZATION में, अ, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप जो है वो कंप्लीट करा दिया है। और आज हम स्टार्ट करेंगे बच्चों कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो आगे देखते हैं जल्दी से कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या-क्या होती है और उसके फीचर्स क्या-क्या होते हैं, तो आइए देखते हैं। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी बच्चों क्या होती है, आपको नेम से ही पता चल रहा होगा, कोऑपरेटिव, कोऑपरेट करना। कोऑपरेट करना बच्चों क्या होता है, साथ आना, ठीक है। कोऑपरेट करना यानी कि दो या दो से ज़्यादा लोग, यानी कि बहुत सारे लोग, यहाँ पे बेसिकली 10 होंगे, हम आगे देखेंगे। जब बहुत सारे लोग मिलकर, मिलकर कोई काम को अपने हाथ में लेते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, वर्किंग टुगेदर, कोऑपरेट करके कोई काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद उनका एक कॉमन पर्पस होता है और ये क्या होता है, एक एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स होती है। कोऑपरेटिव सोसाइटी एक एसोसिएशन ऑफ पर्सन होती है जिसमें ये सभी लोग मिलकर काम करते हैं। और क्या काम करते हैं आगे हम देखेंगे कि इनके फीचर्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो ये काम जो करते हैं बच्चों, क्यों करते हैं ये काम, इनका जो मेन मोटिव होता है वो वेलफेयर होता है लोगों का, ठीक है। तो वेलफेयर क्यों होता है बच्चों, क्योंकि अब आपने अगर हम एग्जाम्पल लें देखा होगा जो अमूल है वो क्या करती है, वो एक, अ, ऐसी एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, एक ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है जिसमें वो क्या करती है, मिल्क जो है वो फार्मर्स से लेती है और डायरेक्टली वो जो, अ, से-, ब-, कंज्यूमर्स हैं उनको दे देती है। कंज्यूमर्स को डायरेक्टली नहीं, एक चेन जो है वो बहुत कम होती है, रिटेलर्स को देती है, लेकिन जो वो चेन है वो बहुत बड़ी चेन नहीं होती। जैसे ये अमूल है, अमूल के डिस्ट्रीब्यूटर्स जो हैं, अमूल की जो कंपनी है, मतलब कंपनी नहीं कहते उसको, कोऑपरेटिव सोसाइटी कहते हैं। जो अमूल है वो क्या करती है, उसके जो खुद के लोग हैं वो रिटेलर्स के पास जाकर जो मिल्क है वो सप्लाई करते हैं और फिर वो रिटेलर्स जो हैं वो हमें कंज्यूमर्स को बेसिकली क्या दे देती है, मिल्क जो है वो प्रोवाइड करा देती है। तो यहाँ पे जो चेन है वो बहुत छोटी होती है क्योंकि इसमें मिडल मैन नहीं होते। तो ये जो मिडल मैन है, उन मिडल, वो मिडल मैन जो है वो क्या करते हैं, बेसिकली कई बार प्रॉफिट मोटिव की डिज़ायर से वो कुछ ज़्यादा ही प्रॉफिट जो है वो रख लेते हैं, जिससे कॉस्ट जो होती है चीज़ की बच्चों वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। तो अब देखो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो एक हर इंसान को चाहिए। जैसे अगर मिल्क की ही हम एग्जांपल लें तो मिल्क जो है वो एक ऐसा प्रोडक्ट है जो हर इंसान को चाहिए। हर घर में दूध चाहिए, हर बच्चे को दूध चाहिए पीने के लिए, बच्चा जब बड़ा होता है तब भी दूध चाहिए। इवन जो ओल्ड एज पीपल हैं, अगर मैं कहूँ यंग बच्चे भी और ओल्ड पीपल भी और इवन नॉर्मल, विमेन को भी, मेल को भी, सबको ही मिल्क जो है वो डेली चाहिए होता है। तो बेसिकली क्या है, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं, तो इसके प्राइजेस जो हैं वो स्टेबल रहें, इसलिए क्या होता है, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो बनी। कोऑपरेटिव सोसाइटी जो कि अपना फ़ायदा देखेगी, ऐसा नहीं है कि ये कोई एनजीओ है जो कि प्रॉफिट नहीं देखेगी या नॉन प्रॉफिट ORGANIZATION है, ऐसा नहीं है, ये प्रॉफिट अर्न करती है। लेकिन जो ये प्रॉफिट अर्न करती है बच्चों, उसको हम प्रॉफिट का नाम देकर नहीं बल्कि सरप्लस बोल देते हैं। तो ये जो अर्न करती है बच्चों सरप्लस, ये क्या करती है, ये एज अ डिविडेंड अपने मेंबर्स को दे देती है। ओके, तो आगे पढ़ते हैं इसके बारे में, इसके फीचर्स के बारे में, ये क्या होता है। तो सबसे पहले कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये क्या होता है, association of person, association of person जिसमें वॉलंटरी एसोसिएशन है ये, इनका एक कॉमन पर्पस होता है, कॉमन पर्पस होता है क्योंकि ये साथ काम कर रहे होते हैं, इन सभी का जो मोटिव होता है बच्चों वो कैसा होता है, कॉमन होता है। ओके, उसके बाद आते हैं हम इसके फीचर्स पे। फीचर्स में हमने आगे ये देख ही लिया कि वॉलंटरी मेंबरशिप, वॉलंटरी मतलब कि अगर आप ये जो इसके मेंबर्स हैं ये आ भी सकते हैं, कभी भी इनकी एंट्री हो सकती है और कभी भी ये लीव कर सकते हैं उस ग्रुप को, उस एसोसिएशन को, कोऑपरेटिव सोसाइटी को कभी भी लीव कर सकते हैं, उन पर कोई बाउंडेशन नहीं होती। लेकिन यस, अगर उसमें कुछ लिखा है कि आपको वन मंथ का नोटिस देना है, कुछ ऐसी कुछ छोटी मोटी कंडीशंस हैं, तो वो उन मेंबर्स को पूरी करनी पड़ती है। अदरवाइज कोई भी बाउंडेशन नहीं होती, कोई भी मेंबर इसमें ऐड हो सकता है और कोई भी मेंबर इसको लीव कर सकता है। ओके, उसके बाद बच्चों आते हैं लीगल स्टेटस। तो लीगल स्टेटस क्या है बच्चों, जो ये कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ये इसको गवर्न करने वाला जो एक्ट है हमारे पास वो कौन सा एक्ट है, the cooperative societies act 1912। Okay, तो ये जो एक्ट है इसके अंडर बच्चों जो भी ये कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो रजिस्टर होती है। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे ध्यान रखने वाली है कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं उनका रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी होता है, उनको अपने आप को रजिस्टर कराना इस एक्ट के अंडर ज़रूरी होता है, मैंडेटरी होता है। ओके, उसके बाद हम आते हैं कि इसमें कितने पर्सन्स होते हैं बच्चों। कम से कम टेन एडल्ट पर्सन्स जो हैं वो होने चाहिए to form a cooperative society. Okay, उसके बाद हम आते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी। लिमिटेड लाइबिलिटी बच्चों क्या होती है, लिमिटेड लाइबिलिटी कि ये जो मेंबर्स हैं इनकी जो लाइबिलिटी होती है बहुत लिमिटेड होती है to the extent of their share of capital. ठीक है, जितना इनका शेयर होता है बच्चों उतनी ही इनकी, इन मेंबर्स की, इनके मेंबर्स की लाइबिलिटी होती है। ओके, नेक्स्ट आते हैं हम कंट्रोल पे। तो कंट्रोल किस, किसका होता है यहाँ पे बच्चों, तो जो ये कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है उसकी एक मैनेजिंग कमेटी होती है जो कि इसके मेंबर्स ही उसको चुनते हैं, एक कमेटी फॉर्म करते हैं।
उस कमेटी के जो भी मेंबर्स होते हैं उनका जो डिसीजन होता है वही डिसीजन जो है वो सबको मानना पड़ता है। तो बच्चों मैं आपको याद दिला दूं, आपको ध्यान होगा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में जो कंट्रोल था वो किसके हाथ में था। अगर आपने मेरी फर्स्ट वीडियो देखी होगी तो आपको इसका आंसर आता होगा, और अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, इसका रिप्लाई ज़रूर मुझे देना। ओके, तो क्वेश्चन क्या है कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में जो कंट्रोल होता है वो किसके हाथ में होता है। ओके, तो यहाँ पे कंट्रोल किसके हाथ में होता है, मैनेजिंग कमेटी के हाथ में होता है। उसके बाद बच्चों मैंने यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया ये फीचर कि जो सर्विस मोटिव है, इसका मेन मोटिव होता है कि जो लोग हैं उन तक जो प्रोडक्ट्स हैं वो अच्छे से पहुँच सकें, प्रोडक्ट्स की जो कॉस्ट है वो कम से कम रहे। ओके, जो मिडिल मैन है उनका जो प्रॉफिट है, उनकी जो डिज़ायर है ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाने की, उसको वो थोड़ा सा उस चेन को कम कर सके। ठीक है, तो इनका मेन मोटिव जो है वो क्या होता है, सर्विस मोटिव होता है। ठीक है बच्चों, तो आगे हम देखते हैं इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में। ओके, हाँ जी बच्चों, तो आगे देखते हैं इनके मेरिट्स के बारे में, इसके क्या-क्या मेरिट्स हैं बच्चों। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर जो हम फीचर्स और डेफिनेशन अगर उसके कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं तो हम उसके जो मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं उसको हम बहुत ईजिली बच्चों समझ सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे आपको मेरिट्स एक एक करके बता देती हूँ। इक्वालिटी इन वोटिंग स्टेटस, देखो बच्चों क्या होता है कि जब भी कोई डिसीजन लेना होता है इसमें, ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं इसमें जो मैनेजिंग कमेटी है जब ये डिसीजन लेती है तो इसमें जो पॉलिसी है वो क्या अडॉप्ट होती है, डेमोक्रेसी वाली पॉलिसी होती है। डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि इक्वल राइट्स होते हैं, one man one vote. Okay, तो यहाँ पे भी यही होता है, जितने मेंबर्स होते हैं उस वो जितनी मर्जी कैपिटल ला रहे हों और कैपिटल ना भी ला रहे हों उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे जो देखा जाता है वो देखा जाता है कि कितने मेंबर हैं। अगर चार मेंबर हैं, पांच मेंबर हैं, पांच में से तीन अगर उसको राइट मतलब कुछ डिसीजन के लिए कह रहे हैं कि हाँ हम कर सकते हैं और टू कह रहे हैं नहीं कर सकते, तो यहाँ पे जो थ्री वाले हैं यही विन करेंगे। जैसा डेमोक्रेसी में होता है कि जितने मेंबर्स अगर उसको हाँ करते हैं और वो मेजॉरिटी है तो उनका डिसीजन जो है वो माना जाता है। यहाँ पे जो स्टेटस होता है, वोटिंग का स्टेटस होता है, उसमें इक्वालिटी होती है। ओके, लिमिटेड लाइबिलिटी बच्चों ऑलरेडी हम कर चुके हैं यहाँ पे आपके फीचर्स जो हमने किए अभी इसमें। तो यहाँ पे लिमिटेड लाइबिलिटी जो होती है इनकी जो मेंबर्स होते हैं उनकी जो लाइबिलिटी होती है वो सिर्फ क, क, कितने हद तक होती है, जितनी उनकी कैपिटल होती है। तो जितनी कैपिटल है बस उतनी ही उनकी लाइबिलिटी है। उनके पर्सनल एसेट्स जो हैं बच्चों वो सेफ होते हैं, डेट्स के लिए उनको अपने पर्सनल एसेट्स जो हैं वो नहीं देने पड़ते। ओके, उसके बाद बच्चों हमने अभी पढ़ा कि इसमें जो मेंबर्स हैं वो क्या होते हैं, वॉलंटरी मेंबरशिप है, मेंबर्स आते जाते रहते हैं, तो इसका जो एग्जिस्टेंस है वो कैसा है, स्टेबल रहता है। किसी भी मेंबर की डेथ से, उसकी इंसॉल्वेंसी से, उसकी बैंकरप्टसी से या फिर उसके जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसको छोड़ने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, उसका जो एग्जिस्टेंस है वो रहता है। और इसी के अंडर बच्चों क्या होता है कि ये एक सेपरेट एंटिटी कहलाती है। तो ये अपने मेंबर्स से अलग एक सेपरेट एंटिटी है जिसका अपना वजूद है, जिसके अपनी पहचान है और जिसका नाम है रजिस्ट्रार में ना, यहाँ पर सोसाइटी इसमें लॉ में 1912 the cooperative societies act में इसका नाम है। तो इसके अगेंस्ट जो है वो केस हो सकता है, जैसे इसको आप स्यू कर सकते हो और ये भी स्यू कर सकती है किसी भी मेंबर को, किसी भी पर्सन को, थर्ड पार्टी को। तो यहाँ पे इसका जो एग्जिस्टेंस है वो कैसा है, सेपरेट एंटिटी है, ओके। और यहाँ पे जो इसका एग्जिस्टेंस है वो स्टेबल है, स्टेबल मतलब रहेगा ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं बच्चों इकॉनमी इन ऑपरेशंस। यहाँ पे जो ये काम करती है इसका मोटिव कैसा होता है बच्चों, सर्विस मोटिव होता है। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है, जो ये यहाँ ऑपरेशंस कर रही होती है इस ये, ये कॉस्ट को रिड्यूस करती है, ठीक है। अभी मैंने बताया था आपको इस एग्जाम्पल में कि जो भी कॉस्ट है उसको मिडल मैन से बचाती है, इसलिए यहाँ पे जो ऑपरेशंस है इसके कैसे होते हैं, इकोनॉमिकल होते हैं और ये आपको जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ही कम रेट पर, रिड्यूस्ड कॉस्ट पे आपको ये प्रोवाइड कराती है सोसाइटी को, ओके। उसके बाद आते हैं सपोर्ट फ्रॉम गवर्नमेंट। तो बच्चों अभी हमने जब देखा था कि ये जो इसका जो फीचर है मेन वो एक क्या होता है कि ये डेमोक्रेसी को अडॉप्ट कर रही है, ठीक है, साथ में इसका सर्विस मोटिव होता है। तो इसलिए जो गवर्नमेंट होती है बच्चों ये भी इसको सपोर्ट करती है। गवर्नमेंट जो है ऐसी एजेंसीज को, ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को सपोर्ट करती है, गवर्नमेंट का इनको सपोर्ट रहता है। और फॉर्मेशन का बच्चों हमने ऑलरेडी पढ़ लिया कि इसमें फॉर्मेशन जो है वो बहुत इजी है, लेकिन हाँ इसका रजिस्ट्रेशन जो है वो कंपलसरी होता है under the act, the cooperative societies act 1912, ठीक है। इसमें सिर्फ थोड़ी सी ही लीगल फॉर्मेलिटीज़ होती हैं और हमने पढ़ लिया इसमें कि 10 एडल्ट पर्सन्स चाहिए होते हैं, 10 मेंबर्स होने चाहिए और 10 मेंबर्स अगर होते हैं तो वो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी को फॉर्म कर सकते हैं और 1912 के अंडर इसका रजिस्ट्रेशन जो है वो करा सकते हैं, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं इसके डीमेरिट्स के बारे में। हाँ जी बच्चों, तो लिमिटेड रिसोर्सेज का पहला डीमेरिट है बच्चों। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो मेंबर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं लेकर आते, क्योंकि यहाँ पे जो रिटर्न्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं होते, क्योंकि इनका जो मेन मोटिव होता है वो सर्विस मोटिव होता है। तो यहाँ पे जो रिटर्न्स हैं वो अच्छे, इतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते, जिसकी वजह से जो मेंबर्स हैं वो अट्रैक्ट नहीं होते इतना ज़्यादा और वो अपने रिसोर्सेज को, फंड्स को बहुत ज़्यादा लेकर नहीं आते कोऑपरेटिव सोसाइटी में, ओके। तो यहाँ पे इसका पहला डीमेरिट क्या होता है, लिमिटेड रिसोर्सेज। उसके बाद बच्चों आते हैं इनएफिशिएंसी इन मैनेजमेंट, क्योंकि इनके पास फंड्स नहीं होते इतने ज़्यादा, तो ये लोग बहुत अच्छे अच्छे जो मैनेजर्स हैं उनको अपने कोऑपरेटिव सोसाइटी में जॉब पर नहीं रख पाते, क्योंकि जो अच्छे मैनेजर्स होंगे, जो ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होंगे, वो क्या करेंगे, वो हाई सैलरी जो है वो डिमांड करेंगे। तो इसलिए यहाँ पे इनएफिशिएंसी इन मैनेजमेंट हो जाती है, क्योंकि जो मैनेजर हैं, जो मेंबर्स हैं, वो ही आपस में चीज़ों को मैनेज करते हैं और कहीं ना कहीं लैक कर जाते हैं।
और यहाँ पे इसी के साथ ये वाला पॉइंट भी आ जाता है कि जो ओपिनियन है उनके वो डिफरेंट डिफरेंट हो जाते हैं, तो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन भी यहाँ पे हमारा एक डीमेरिट बन जाता है, क्योंकि जो अलग-अलग लोग हैं, जो मेंबर्स हैं, वो कहीं ना कहीं उनके जो सोच होती है वो अलग-अलग होती है, तो वहाँ पे वो डिफरेंसेस आ जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो जाते हैं और यहाँ पे क्या होता है, मैनेजमेंट जो है वो प्रॉपरली नहीं हो पाती चीज़ों की, तो इसीलिए ये दोनों जो है वो इसके डीमेरिट हो जाते हैं। उसके बाद बच्चों, जैसा कि हमने देखा था कि जो पार्टनरशिप है वो अपने जो अकाउंट्स है, जो अपनी स्टेटमेंट है, उसको वो सीक्रेट रख सकती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है, यहाँ पे अंडर दिस एक्ट, जो ये सोसाइटीज़ एक्ट है बच्चों, इसमें सेक्शन 7 जो है वो क्या कहता है कि आपको अपने जो स्टेटमेंट्स हैं उनको शो करना पड़ेगा, उनको गवर्नमेंट को दिखाना पड़ेगा, गवर्नमेंट में ऑडिट होगी, सब कुछ होगा, ठीक है, स्टेटमेंट्स दिखानी पड़ेंगी, साथ में आपको टैक्स जो है वो प्रॉपरली देखना पड़ेगा। लेकिन हाँ, इसमें सब्सिडीज़ वगैरह मिल जाती हैं, बट वो कुछ भी चीज़ जो है वो सीक्रेट नहीं रख सकते, क्योंकि जो वो मीटिंग है वो ओपन मीटिंग होती है, तो उसको सब जो मीटिंग्स में डिसाइड किया है वो बताना पड़ता है, गवर्नमेंट का इसमें कंट्रोल रहता है बच्चों, इसलिए यहाँ पे लैक ऑफ सीक्रेसी रहती है, क्योंकि सेक्शन 7 के अंडर ऑब्लिगेशन है, हमें सब कुछ बताना पड़ेगा, ओके। साथ ही साथ गवर्नमेंट का इसमें कंट्रोल जो है वो ज़्यादा रहता है, तो इसीलिए यहाँ पे क्या होते हैं, ये सारे इसके डीमेरिट हो जाते हैं, ठीक है बच्चों। तो आगे देखते हैं कौन सी कौन सी तरह की कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकती हैं, ओके। तो बच्चों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे तो आपको ये हेडिंग्स जो हैं वो लर्न हो जाएंगी और आप कंटेंट आप अच्छे से अपना तैयार कर सकोगे, ओके। हाँ जी बच्चों, तो types of cooperative societies, cooperative societies जो हैं वो कितने टाइप्स की होती हैं बच्चों? तो हम, हमारी जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो 6 टाइप्स की हो सक-, होती हैं, जिसमें अभी हम ये 3 करने वाले हैं। सबसे पहली है बच्चों हमारी कंज्यूमर्स कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। तो आपको ये नेम से ही पता चल रहा होगा कंज्यूमर, यानी कि कंज्यूमर के लिए यहाँ पे काम किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो कंज्यूमर है उसका इंटरेस्ट जो है वो प्रोटेक्ट किया जा रहा है। तो अभी हमने देखा ही था कि यहाँ पे जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं इनका जो मेन मोटिव होता है वो सर्विस मोटिव होता है। तो यहाँ पे जो कंज्यूमर है उसको प्रोडक्ट जो है वो कम से कम कॉस्ट पे मिले, ये इनका मेन मोटिव होता है, ठीक है। तो और यहाँ पे सबसे पहला क्या इंपॉर्टेंट बात आती है कि यहाँ पे जो मिडलमैन है बच्चों वो एलिमिनेट हो जाता है। जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उनसे डायरेक्टली क्या होता है, कंज्यूमर्स तक चीज़ जो है वो पहुंच जाती है, बहुत कम यहाँ पे मिडलमैन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों क्या होता है, ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है ये क्या करती है, ये बल्क में चीज़ों को खरीद लेती है, बल्क में परचेज करती है, इसके जो मेंबर्स होते हैं इनको ये सेल कर देती है, ओके। तो चीज़ों को बल्क में खरीद कर अपने ही मेंबर्स को बेच देना ताकि कम से कम कॉस्ट पे मेंबर्स को चीज़ें मिल सकें, ये इनका मेन मोटिव होता है।
और इससे क्या होता है, अगर कोई प्रॉफिट्स मिलते हैं, जो सरप्लस जिनको नाम दिया जाता है, अगर कुछ प्रॉफिट्स होते हैं तो उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है मेंबर्स के बीच में, किसके किसके बेसिस पर, या तो कैपिटल के बेसिस पर या फिर जो उन्होंने मेंबर्स ने जितनी जितनी परचेजेस की हैं उस बेसिस पर इनके जो प्रॉफिट्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेन बच्चों ध्यान रखना है आपने, ये कीवर्ड्स हैं, इनको आप अगर लर्न कर लोगे तो आप अपना कंटेंट जो है वो अच्छे से रेडी कर पाओगे। ओके, तो protect the interest of consumer, eliminating middleman, bulk purchase and sales to members and then profits distributed on the basis of capital और purchases made by the members. Okay, next आते हैं बच्चों प्रोड्यूसर्स कोऑपरेटिव सोसाइटी। जो प्रोड्यूसर्स हैं बच्चों वो यहाँ पे मेन इनका ध्यान रखा जाता है, सर्विस मोटिव जो है वो प्रोड्यूसर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है। प्रोड्यूसर्स जो हैं उनका इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाता है। इसमें क्या होता है, जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स होते हैं बच्चों उनका ध्यान रखा जाता है। तो कैसे उनके लिए इनपुट्स जो है वो ले लिए जाते हैं, मेंबर्स जो हैं उनको इनपुट्स प्रोवाइड कराते हैं और इनपुट्स प्रोवाइड कराने के बाद उनसे आउटपुट भी लिया जाता है और आउटपुट को फिर वो यूज़ करते हैं मेंबर्स। तो इससे जो भी प्रॉफिट होता है वो भी सेम बच्चों यहाँ पे जितना उनकी कैपिटल होती है उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं या फिर on the basis of sale. Okay, तो यहाँ पे बच्चों ये क्या कर रहे हैं, ये फाइट कर रहे हैं अगेंस्ट बिग कैपिटलिस्ट्स। अब देखो बच्चों क्या होता है कि एक स्मॉल प्रोड्यूसर जो है वो एक बिग कैपिटलिस्ट से फाइट नहीं कर सकता अकेला। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो सोसाइटी है बेसिकली क्या करती है, बहुत सारे स्मॉल प्रोड्यूसर्स को से लिंक कर लेती है। तो बहुत सारे जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स हैं वो फाइट कर सकते हैं। यहाँ पे जो रॉ मटेरियल है वो प्रोक्योर करते रहते हैं, जो भी स्मॉल प्रोड्यूसर होता है उससे छोटी छोटी चीज़ें जो है वो लेते रहते लेते रहते हैं। तो वो रॉ मटेरियल को इकट्ठा कर लेते हैं, प्रोक्योर कर लेते हैं, प्रोक्योर इनपुट्स। ओके, तो यहाँ पे फिर वो क्या करते हैं, जब उनके पास बहुत सारा रॉ मटेरियल हो जाता है तो वो उन्हीं स्मॉल आगे जो दूसरे स्मॉल प्रोड्यूसर हैं जो उसको बना रहे हैं, उस चीज़ को जो इनपुट को यूज़ कर रहे हैं, उस रॉ मटेरियल को यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पे सप्लाई करके रॉ मटेरियल को देन उनसे आउटपुट भी परचेज कर लेते हैं। और आउटपुट जब वो बाय करते हैं तो क्या होता है, फ़ायदा हो जाता है स्मॉल प्रोड्यूसर का और यहाँ पे फाइट हो जाती है against the big capitalist. Okay, next हम आते हैं मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी। बच्चों क्या होता है कि जो स्मॉल प्रोड्यूसर्स होते हैं, यहाँ पे भी प्रोड्यूसर्स की ही बात की जा रही है, यहाँ पे जो प्रोड्यूसर्स होते हैं उनकी इतनी रीच नहीं होती कि वो हर जगह अपने जो प्रोडक्ट हैं उसको बेच सकें। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो सोसाइटी के मेंबर्स होते हैं ये क्या करते हैं, चीज़ों को खरीद लेते हैं और उनका उसकी जो मार्केटिंग है उसका सारा का सारा अपने ऊपर बर्डन ले लेते हैं। तो यहाँ पे वो क्या करते हैं, चीज़ों को लेकर रख लेते हैं, ट्रांसपोर्टेशन भी खुद करते हैं, उसकी वेयर हाउसिंग करते हैं, उसकी पैकेजिंग का भी खुद ही ध्यान रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी वही होता है, मिडलमैन जो है वो एलिमिनेट हो जाता है और जब ये मार्केटिंग का हिस्सा, मार्केटिंग का सारा काम ले लेते हैं अपने ऊपर, तो ये क्या करते हैं, बेस्ट पॉसिबल जो भी कॉस्ट होती है बेस्ट प्राइस पर, वो क्या करते हैं, उन प्रोडक्ट्स को अपने मेंबर्स को दे देते हैं। तो इससे फ़ायदा होता है प्रोड्यूसर्स का भी, उनको मार्केटिंग नहीं करनी पड़ती और साथ ही साथ जो इसके मेंबर्स होते हैं इनका भी फ़ायदा हो जाता है, ठीक है बच्चों। तो आई होप आपको समझ में आया होगा और आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लो और आगे के तीन पार्ट्स हम करते हैं नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। तो अगर मेरा आज का सेशन आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। और कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना। और हाँ, वीडियो के बीच में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर जो है वो मुझे कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताना। अगर आपने मेरे सेशन को ध्यान से देखा है तो वो जो क्वेश्चन है वो बहुत ईजी है। ओके बच्चों, बाय।